हाजी दोस्तों क्या हाल है क्या हाल है I hope you are all doing really really well दोस्तों welcome to today's video यह बहुत important वीडियो है आप सारे बच्चों के queries को address करने के लिए जो हर कोई इंसान एक सवाल बेज रहे टेली ग्राम पे WhatsApp पे email पे YouTube पे हर जगे से मैं आप लोगों को एक वीडियो में सब कुछ reply करूँगा SPOM से related प्रीज मेरी बात चान्ती से सुनते जाना ठीक है रजा सबसे पहला और सबसे बड़ा सवाल जो सारे बच्चे पूछ रहे है सर 75 hours का आपका जो SPOM का कोर्स था इसके पहले और अब आपने launch किया 30 hours का SPOM का कोर्स तो दोनों में फरक क्या है सबसे बड़ा फरक क्या है सबसे बड़ा फरक ही है रजब वो 75 अच्छा सबसे पहले यह समझो जो CA final law का कोर्स था वो पूरा as it is आपके CA final के SPOM में आ गया है some changes जैसे कि arbitration हट गया, money laundering हट गया FEMA का syllabus उतना ही है, आपका insolvency bankruptcy code आधा हो गया है और बागी companies आट पूरा उतना ही है foreign company हटा दिया इन्होंने, तो changes है थोड़े बोड़े इसलिए मैंने क्या किया था, मेरा CA final का fast track था बहुत प्यारा recording था, बहुत अच्छा था, बहुत सारे बच्चों ने उसको लिया बहुत सारे बच्चे उससे पास हुए, वो ऐसा recording था, जहां पे मैंने refund guarantee scheme निकाला था, कि pass नहीं होए तो पैसे वापस की और उसमें करीबन आप समझो, 800-900 बच्चों ने जो scheme में लिया था, उनमें से सिर्फ तीन बच्चों ने refund claim करने की कोशिश करी थी, जहां पे दो बच्चों का तो यह पता चला था, कि उन्होंने 12% lecture भी नहीं देगा, क्योंकि उन्होंने book free के चक्कर में ले लिया था, but anything, जाने दो, point यह है, वो lectures बहुत solid है, वो आपके लिए बहुत helpful थे, तो मैंने उसको अभी तक available करवा के रखा था, पर, पिछले एक हफते में जो developments हुए है, उससे सबसे जादा परिशान होने वाला सिर्फ एकी बच्चा है, November 24 अटेम्ड वाला बच्चा, May 25 वाले के पास भी time है, May 24 वाले के पास तो time ही time है, तो परिशान होने वाला बच्चा जो है, वो November 24 वाला बच्चा है, मैंने क्या किया, तो थर्टी हार्स में लौ होता है कि 30, 35, 40 हार्स में, 30, 35, 40 में दुनिया में कुछ भी नहीं होता है, ठीक है, पर एक बात समझो, हमेशा आपको ये समझना पड़ेगा, that you will have to adopt with the changing environment, and now the changing time is demanding from you, to finish your set A and set B in the least time possible, in the smartest manner possible, तो इसलिए it is an effort wherein I have launched a 30 hours batch, मैं आपको इन एडवा क्योंकि batch आप पे depend करती है, मालो अगर मैंने शुरू के 5 गंटे पढ़ा है, आपको लगा sir, थोड़ा सा आपन और इस पे speed कर सकते है, तो तो आपन 30 गंटे में खतम कर लेंगे, अगर आपको लगा नहीं sir, ये topic थोड़ा और अच्छे से कूल के बतादो, मजा आ जाएगा तो अब ये 35-40 जाने देना कोई फरक नहीं पड़ेगा, आप लोग अपना paper जो set A का लिख रहो, मैं आपको पहले भी video मैं बोला हूँ, जून 10 के पहले plan ही मत करना, it makes no sense, अब राजा फरक क्या है major, 75 hours कूरा CA final का fast track था, जहां पे हम descriptive के point of view से ready होते थे, जहां पे हम चीज में, पूरा-पूरा 100 marks का, और आप हलका से एक बर मेरी बात है, मेरे example सुन लोगे न, आप exam में सही MCQs थिक कर लोगे, because I will come to teach the content, having solved all the MCQs of CA final, जितने भी आस तक आये, वो सारे अपने solve करी लिये है, और SPOM के भी ICI module में जो questions है, वो भी solve कर लेंगे, तो आपको ये समझना ह कि मैं जब content आऊंगा, तो में को पता है focus कहां पर करना है, बहुत सारी छोड़ी-छोड़ी चीज़े मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा, क्योंकि अपने expertise लेने आई ही नहीं है, हमको expertise उन topics में लेना है, जो हम पढ़ रहे हैं, तो manage करना मेरा गाम है, आप भरोसा रखो, sir मै खुद directors का chapter ना पढ़ाता हो, तो मन से पढ़ाता हो, तो 35 गंटे सिर्फ directors के chapter पढ़ने में लगते हैं, और उसके साथ हमारा पूरा fair notes type ready होता है, हम लोग हर चीज़ को 4 बर revise करते हैं और बहुत सारी चीज़, पर वही directors अब हमको 40 गंटे के 35 गंटे के जगा अपने को 8-10 गंटे में घदम करना पड़ेगा, तो यह फरक जो है, वो आपको समझना पड़ेगा, that it is not going to be 100% conceptual, but at the same time, I can promise you SPOM तो हो जाएगा इस, अब सर्ब दूसरा सवाल फिर यह आता है कि paper 6 IBS का क्या सर, हमको paper 6 IBS भी तो लिखना है, उसमें भी तो weightage है, अब रजा एक बात समझ के जाने की कोई जरुवत ही नहीं, अगर आपको पता है, डिरेक्टर्स वाले चाप्टर में, लोन का question दिसे पिछले attempt में आया था, तो लोन का question मेरे को पता है कि हाँ, डिरेक्टर्स के दूसरे वाले चाप्टर में लोन की बात थी, अब वहाँ जाकर के relevant चीज़े खोजो होगे, और एक बार आप मेरे notes से go through किये होना SPOM के साथ, it will be more than enough, you will be very easily able to solve the questions, because आपको सिर्फ पता होना चाहिए, कहां किस तरह का concept है, exactly क्या concept है, descriptive क्ले, आपको आता भी होगा ना, तब भी आपको book खोलना पड़ेगा, और MCQs भी जो है, वो तो आप SPOM के लिए MCQ की तयार करोगे, तो descriptive का भी हो जाएगा, क्योंकि syllabus 100% से में, ICI लिखता है कि SPOM का जो syllabus है, वो पूरा-पूरा आपके paper 6 के लिए, उससे जादा कुछ भी नहीं करना है, तो आप ये समझो, कि 30 गंटे में आपका SPOM भी हो जाएगा, तो आपका paper 6 भी हो जाएगा, आपको उससे जाद करके दे दूँगा, free में, ये सर, November 24 वालों को बिल्कुल हाथ नहीं लगाना है, पर May 25, November 25 वाले जो बच्चे हैं, अगर तुमको 30 hours में कहीं पे भी लगा, किया मेरे पास समय है, मैं थोड़ा और deep में जाना चाहता हूँ, तो आप 75 hours वाला free में देख सकते हो, कोई problem नहीं ह एक practical सी बात समझना, मैं आपके लिए 30 hours का एक अलग सा lectures और 75 का अलग सा lectures बना के उसको differentiation, price differentiation करके बेच सकता था, पर मेरी बात ये समझो कि अभी मेरे को 75 hours वाला जो product है, I don't want to promote that to you, because 30 hours is more important for you, अगर आप समझ गए 30 गंटे में, तो आपने वो 75 hours नहीं देने चाहिए, पर अगर नहीं जमर है, नहीं समझ आ रहे है भाई, क्योंकि है तो ultimately CA final का heavy content ना, पछले attempt तक तो वही चीज 100,000 marks के आते थे, अचानक से easy थोड़ी हो गया, उस case में मैं क्या करूंगा, उस case में I will try to stick to the 75 hours, so that I'll let me clear the confusion, if you are November 24 attempt, 30 hours is good for you, you don't have to use your brain, if you are May 25, 30 hours is good enough, नहीं समझ तो 75 hours का free रहेगा, शुरू के दो घंटे में आप जज कर सकते हो, कि 30 देखना है कि 75, और अगर आपको, और अगर आपको ये दोनों के ऊपर, आया, आया, कर ये दोनों के ऊपर, अगर आपका November 25 onwards attempt है, तो आप तब भी वो course लीजिए और 75 hours वाला देखिएगा, छीक है, और उसके बाद अभी ये तीन हो जाने के बाद मेरी बात ध्यान से समझना, ये तीनों हो गया, आप लोगों के लिए clarity, May 25, November 25 वालो तक के लिए clarity हो गया, अब सर 30 hours में क्या होगा, मैंने आपको बता दिया, बफर जरूर रखना राजा, with the course, we will realize that, because आपके लिए जैसे set A, आपके लिए तो law पूरा-पूरा नियू है, पर मेरे लिए ये teaching experience जहां पर 30 गंटे में तुमको समझाना भी है, पढ़ाना भी है, this is going to be a challenge for me, which मैं बहुत मेहनत करके इसको निभाऊंगा, पर समझना, एक 10 गंटे का buffer रखना, उसमें कहीं पे भी आप वो मत होना, क्योंकि buffer रखना, क्योंकि this will be, this is being exclusively brought to help you, but there may be changes, right, उसके बाद दोस्तों पर कोशिश पूरी करेंगे, 30 गंटे में हो जाए, उससे जादा तुम्हारे पास time नहीं है, सर उसके बाद आपका सवाल या आता है, क्या से पेपर 6 ले इनफ है, वो मैने address कर दिया, हाँ जी सर, सर उसके to pay the course fee, you will have to pay 499 rupees for the admin or technical cost, जो भी है अपना, क्योंकि रजा वो free में upgrade, तो इतने सारे बच्चों का मैं नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मेरी cost आजएगी, उसमें बहुत heavy, तो आप वो 500 rupees पे करेंगे, तो आपको 30 hours का content भी मिल जाएगा, और आप वो 75 hours का भी retain कर सकते हैं, तो आ सारे MCQs collect करवाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं, by 25th I should be able to share a PDF, और उस PDF में जित्रे भी tricky questions है, category A, वो सारे मैं करवा दूगा, category B, यानि कि बहुत straightforward questions भी है, जो तुम देखे तो भी चलता, नहीं देखे तो भी चलता, वो मैं आप लोगों को homework दे दूँगा, पर सारा category A questions जो तुम अगर आया तो हाथ नहीं लगा पाऊगे, या थोड़ा भी सोचना पड़े, वो मैं आपको class में, पूरा करवा दूगा, तो मेरे तरफ से कोश्च तो पूरी रहेगी, sir, ICI material को prefer करें कि आपकी book को आप बिल्कुल चिंता मत करो, मेरी book में, कम pages में, ICI material से दो बात करता हूं, जो content आने वाला है, वो बहुत cream, यारा content आने वाला है, और आपको best delivery मिलने वाली है, you are going to enjoy a lot, the language will be Hindi English mix, pure English में नहीं कर सकता, मैं बहुत सारे South की बच्चों का demand आ रहे है, भी मेरे पस वो space नहीं है, वो time नहीं है, pure English launch करने के लागे आएगा, तो मैं जरूर कर द कि November 24 वाले बच्चे, कोई भी बच्चा जो November 23 में law पढ़ चुका है, आप लोगों को ये batch लेने की जरूरत नहीं है, अगर आप एक बर law पढ़ चुके हो, तो मेरा revision वीडियो का पूरा playlist बनाए, अगले दो दिन में मैं उसको भी बहुत clean up कर रहा हूं, आप उतना देखके मेरा book पढ़के चले जाओ, आपका काम हो जाए, तो किसले ले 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 ना, क्योंकि paper 6 में भी काम आने वाला है आपका, बस उतना आपके लिए sufficient है, अगर आप November 23 में एक बार law अल्रेडी पढ़ चुके हो, चीक है, ये सर्थ सारे attempt को address कर दिया मैंने, कोई भी question हो, नीचे comment सरूर बता देना, और में मिलता हूं आप से अगले वीडियो में, अंतल दिन, प्लीस टेक केर, study well, keep going, be very prepared for your exams, बहुत एजी है, मैंने कोई बड़ी बात नहीं है, और क्या है, 500 रुपे की तो बात है, ना तो अटेम्ट गिन रहे हैं ये लोग, ना तो पेपर सर्टिफिके मैं ये लिख के दे रहे हैं, तो आपने को फारक का फट नहीं है, चीके, कर लेंगे, मैंने, इस्ट्रेस मतले हो, ठीके रजा, थांकी सो मच, अंतल दिन, तेक केर, I will see you in the next video, if you are watching this video, if you are watching this video, if you are here in this channel for the first time, do make sure you subscribe to my channel, and I will see you in the next video, until then, take care, this is your CWD, Shubham Singal, signing off, bye-bye, बाई, तेको भी बाई बोलने, बोल जे बाई, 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 ये डिस्टर्ब कर रहा है, थांकी सो मच, गई, बाई, ठीके,